26 अगस्त 2024, कृष्ण जन्माष्टमी के दिन घर के इन दो कोनों में रखते, मोर पंख चमक जाएगी, आपकी किस्मत हो जाएंगे, धन्वान मिलेगा, संतान सुख और हर मनोकामना मात्र एक दिन में हो जाएगी, पूरी दोस्तों करीब 200 वर्षों बाद, जन्माष्टमी के पावन दिन पर एक बहुत ही दुरलभ और दिव्य संयोग बनने जा रहा है, क्योंकि इस दिन भगवान श्री कृष्ण के आशीरवाद से अमरित सिद्ध योग, धनलक्ष्मी योग, संतान प्राप्ती और राज योग का निर्मान हो रहा है, और ऐसे में यदि आप इस दि की हर मनो कामना, आपकी मात्र एक आसान से उपाय से पूरी हो जाएगी, आखिर क्या है, ये उपाय जो की इतना प्रभावशाली है, आज हम आपको विस्तार से बताएंगे, इसलिए दोस्तों, वीडियो को आखिर तक जरूर देखे, और अगर आप भी भगवान श्री अपने जीवन में पाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को लाइक कर ले, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और कमेंट में जय श्री कृष्णा राधे राधे लिखना न भूले। पढ़ियाल बजाकर उनके जन्म की खुशियां बांटी जाती हैं। ऐसी मान्यता है कि भगवान विश्णु जी ने धर्म की स्थापना करने के लिए श्री कृष्ण जी के रूप में जन्म लिया था। इस दिन वरत धारण कर श्री कृष्ण जी का स्मरण करना अत्यंत ही फलदाई होता है। इस बार 26 अगस्त को पढ़ रहा है। ये कृष्ण का 5251 जन्माश्टमी होगी। जन्माश्टमी के लिए इस बार शुब मुहुर्थ 44 मिनट का है, जो 12 बजकर 44 मिनट तक रहेगा। ऐसे में इस दिन रोहिनी नक्षत्र का संयोग भी बन रहा है। ऐसे में इस दुरलब सं जन्माश्टमी की पूजा करने से तीन जन्मों के पापों से मुक्ति मिलेगी। वहीं अगर किसी की आत्म प्रेत योनी में भटक रही है, तो उनके नाम से की गई पूजा उनकी आत्मा को मुक्ति प्रदान करेगी। इस दिना का वरत निसंतान को भी संतान का सुख देने जन्माश्टमी का वरत करना ना भूलें। साथ ही जो इस वरत को शुरू करना चाहते हैं, उस बर उनके लिए सबसे अच्छा मौका है। भगवान श्री कृष्न की कृपा पाने का। ऐसे में वह भी इस बार वरत को शुरू कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते ह मोरपंक के उपायों के बारे में दोस्तों, मोरपंक घर में शान्ती और सुख सम्रिध्धि के लिए बहुत ही उपयोगी वस्तु है। इसे शास्त्रों में एक प्रकार का यंत्र ही कहा गया है, जो धन संपत्ति को आकरशित करता है। यदि मोरपंक को घर में सही दिशा और सही स्थान पर रखते हैं, तो इससे घर में धन का आगमन होता है। संचित धन में कई गुना अधिक वृद्धी होती है। मोर पंख को घर में रखने से पैसे की आवक कई गुना बढ़ जाती है। इसके लिए आपको केवल तीन मोर पंख लेने हैं और उससे जुड़े महत्वपूर्ण वास्तु उपाय करने हैं, जिसके बारे में आज हम आपको बताएंगे। इसलिए इस महत्वपूर्ण जानकारी को आप पूरा जरूर देखे। दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि मोर और मोर के पंख का हमारे धार्मिक शास्त्रों में क्या महत्व बताया गया है। उसने ब्रह्मदेव और भगवान शिव से वर्दान प्राप्त किया और बहुत अधिक शक्तिशाली और बढ़ा तपस्वी था। उसके बाद उसने स्वर्ग पर आक्रमन किया और कई देवताओं को बंदी बना लिया। लेकिन कुछ असुर को पराजित करने के लिए देवताओं ने एक योजना बनाई और उसके लिए उन्होंने मोर की सहायता ली। सभी देवता और नवग्रह मोर के पंखों में विराजित हो गये। जिससे मोर बहुत ही अधिक शक्तिशाली बन गया। और विशालकाय रूप धारण करके उस मोर ने संध्या असुर पर आक्रमन कर दिया। इस युद्ध में संध्या असुर का वद्ध हो गया और देवताओं को उनका आधिपत्य फिर से प्राप्थ हुआ। सभी देवताओं ने मोर की प्रशंसा की और उसे भी पूजनिय होने का वर्दान दे दिया। तभी से मोर को बहुत ही पवित्र माना जाता है। जिस स्थान पर भी मोर पंक होता है, वहाँ पर नौ ग्रहों का अशुभ प्रभाव नहीं पड़ता है। दोस्तों केवल रशि मुनी और देवता ही नहीं, बलकि भगवान श्री कृष्ण भी मोर की प्रशंसा करते हैं। कि दुनिया के सभी धर्मों में मोर को विशेश महत्व दिया गया है। प्राचीन लोग मोर पंख की अद्भुत शक्ति के बारे में जानते थे। इसलिए सभी धर्मों के ग्रंथों में मोर को महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। हिंदू धर्म में मोर को धन की देवी मा, लक्षमी विद्या की देवी सरस्वती, भगवान श्री गणेश, हनुमान जी तथा कार्तिकेय जी से भी जोड कर देखा जाता है. मा लक्षमी को सुख सम्रिध्धी और संपन्नता की देवी माना जाता है. मोर पंख का प्रयोग करके मा लक्षमी को प्रसन किया जा सकता है और सुख संपदा को प्राप्त किया जा सकता है. यदि मोर पंख के साथ आप अपने घर में बांसुरी रखते हैं, तो इससे परिवार में प्रेम और सौहार्द बना रहता है. दोस्तों, हमारा घर एक मंदिर की तरह होता है अगर इसमें रहने वाले सदस्य रोज आपस में जगडा करने लगे तो यह मंदिर कम युद्ध का मैदान अधिक लगने लगता है घर में कलेश और जगडे होने के कई कारण हो सकते हैं लेकिन सबसे बड़ा कारण होता है घर में नकारात्मक उर्जा का प्रवेश करना लेकिन हमारे घर में ये नकारात्मक उर्जा आखिर कहां से प्रवेश करती है और इस नकारात्मक उर्जा को दूर करने के लिए कौन से उपाय करने चाहिए वास्तु शास्त्र के अनुसार प्रत्येक घर में नकारात्मक उर्जा पहलाने वाली चीजें मौजूद होती हैं इन वस्तुओं के बिना हमारा घर चल नहीं पाता है इन वस्तुओं को तो हम घर से बाहर नहीं निकाल सकते हैं लेकिन उस नकारात्मक उर्जा को अवश्य बाहर निकाल सकते हैं। इसके लिए हमें मोर पंख का प्रयोग करना चाहिए। इसके लिए मोर के पंखों को आप अपने घर पर खूब जोर-ζोर से हवा में हिलाएं। इससे आपके घर की जितनी भी नकारात्मक उर्जा है वह आपके घर से बाहर हो जाएगी। यदि रोज सुभह पूजा के बाद आप ऐसा करते हैं तो आपके घर की सारी नकारात्मक उर्जा घर से बाहर चली जाएगी और आपके घर में सुख शांती बनी रहेगी। घर से नकारात्मक उर्जा को दूर करने के लिए अगर घर में नकारात्मक उर्जा है और परिवार के सदस्यों की तरक्की में अडचने निर्मान हो रही है तो आप अपने मुख्य द्वार के ऊपर गणेश जी की प्रतिमा रखें और प्रतिमा के दोनों ओर मोर पंख अवश इससे आपके घर में किसी भी प्रकार की नकारात्मक उर्जा प्रवेश नहीं कर पाएगी। इससे ग्रह शांत होने में मदद मिलती है। तो विद्यार्थियों को मा सरस्वती के सामने मोरपंख रखकर दूसरे दिन उस मोरपंख को अपनी किताबों में रखना चाहिए। इससे विद्यार्थियों में एकागरता बढ़ेगी और मा सरस्वती की कृपा बनी रहेगी। पांचव उपाय दुष्ट शत्रू से छुटकारा पाने के लिए अगर कोई शत्रू जान बूज कर आपको परेशान कर रहा है और बार बार आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास करता है तो मंगलवार के दिन हनुमान जी की मस्तक का सिंदूर मोरपंख पर लगाएं और दिनों तक कोशिश करने के पश्चाद भी मनवानचित फल प्राप्त नहीं होता है कारियों में बार बार रुकावट आ रही है तो आप राधा कृष्ण के मंदिर में जाकर भगवान श्री कृष्ण को मोरपंख चड़ाएं अथवा घर में ही श्री कृष्ण की मूर्ती प अगर मोरपंख लगाए और अपनी इच्छा उनके सामने प्रकट करें साथवीं बात अगर पती पतनी के बीच तनाव हो अगर घर के अंदर क्लेश है पती पतनी के बीच बार बार जगड़े होते हैं आपसी प्रेम कम होने लगा है तो उनके बेडरूम में दक्षन पूर् तिजोरी रखते समय ध्यान रहे तिजोरी को पश्चिम की दीवार पर सटा कर रखें और उसका मुख पूर्व दिशा की ओर हो इससे देवराज की कृपा द्रिश्टी बनी रहेगी साथ ही महालक्ष्मी की पूजा में मोरपंख रखकर उसे तिजोरी में रखें इससे घर म सुख सम्रिद्धी आती है और धन की कमी महसूस नहीं होती है यदि धन की समस्या आ रही है तो घर के अगनी कोण में अर्था दक्षन पूर्व दिशा में अपनी कमर से उपर कंधे की उंचाई पर दो मोरपंख शुकल पक्ष में लगाएं जल्दी ही धन प्राप्ती के अवसर प्राप्त होने लगेंगे नोवा उपाए आप किसी भी शुभ दिन मोर का पंख लेकर घर के किसी ऐसे स्थान पर रखें जहां पर आने जाने वाले लोगों की नजर सबसे ज्यादा पड़ती है असल में मोर का पंख नकारात्मक उर्जा को अवशोशित करता है इसल प्रयोग करके आप अपने जीवन में सुख सम्रिद्धि ला सकते हैं इसी के साथ दोस्तों जनमाश्टमी के दिन आपको इन उपायों के साथ साथ जनमाश्टमी वरत कथा भी सुननी और सुनानी चाहिए जिससे आपके सभी पाप धूल जाते हैं और आपकी हर मनोकामना प जी हडप लिया और स्वयम मतुरा का राजा बन बैठा कंस की एक बहन थी जिनका नाम था देवकी कंस उनसे बहुत सनेह करता था देवकी का विवाह वसुदेव से तय हुआ तो विवाह संपन्न होने के बाद कंस स्वयम ही रत हांकते हुए बहन को ससुराल छोड़ने के लि और देवकी और वसुदेव को मारने के लिए जैसे ही आगे बढ़ा तब ही वसुदेव ने कहा कि वह देवकी को कोई नुकसान ना पहुँचाए वह स्वयम ही देवकी की आठवी संतान कंस को सौप देगा इसके बाद कंस ने वसुदेव और देवकी को मारने के बजाए का अद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अश्टमी को रोहिणी नक्षत्र में कन्हया का जन्म हुआ। तभी श्री विश्णु ने वसुदेव को दर्शन दे कर कहा कि वह स्वयम ही उनके पुत्र के रूप में जन्मे है। उन्होंने यह भी कहा कि वसुदेव जी उन्हें व्रि ऐसे ही कन्हया को अपनी गोद में उठाया, कारागार के ताले खुद ही खुल गए। पहरेदार अपने आप ही नींद के आगोश में आ गए। फिर वसुदेव जी कन्हया को टोकरी में रखकर व्रिंदावन की ओर चले। कहते हैं कि उस समय यमुना जी पूरे उफान पर तब वसुदेव जी महाराज ने टोकरी को सिर पर रखा और यमुना जी को पार करके नंद बाबा के घर पहुँचे। वहां कन्हया को यशोदा जी के साथ पास रखकर कन्या को लेकर मथुरा वापस लोट आए। सकंद पुरान के मुताबिक जब कंस को देवकी की आठवी संतान के बारे में पता चला तो वह कारागार पहुँचा। वहां उसने देखा कि आठवी संतान तो कन्या है। फिर भी वह उसे जमीन पर पटकने ही लगा कि वह माया रूपी कन्या आसमान में पहुँच कर बोली कि रे मूर्ख मुझे मारने से कुछ नहीं होगा। तेरा क साल तो पहले से ही वरिंदावन पहुच चुका है और वह जल्दी ही तेरा अंत करेगा। इसके बाद कन्स ने वरिंदावन में जन में नवजातों का पता लगाया। जब यशोदा के लाला का पता चला तो उसे मारने के लिए कई प्रयास किये, कई राक्षसों को भी भेज तो कन्स को यह एहसास हो गया कि नंद बाबा का बालक ही वसुदेव देवकी की आठवी संतान है। कृष्ण ने युवावस्था में कन्स का अंत किया। इस तरह जो भी यह कथा पढ़ता या सुनता है उसके समस्त पापों का नाश होता है। उम्मीद है आपको यह जानका अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें। कमेंट में जैश्री कृष्ण लिखना ना भूले। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का धन्यवाद।